माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्लत्व में आज पूरा देशाजादी का अमरित महोत्सव मना रहा है एक ओर जहां तेजी से विकास हो रहा है वहीं दूसरी ओर परियावरण को सहिजने की चुनोतियां भी सामने आ रही है वायू प्रदुशन और कार्बनुत सर्जन वर्तमान में बड़ी चुनोति है माननीय प्रदान मंत्री जी का शहरों को स्मार्ट एवं इको फ्रेंडली बनाने का संकल्प उत्तर प्रदेश में पूरा हो रहा है माननीय मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा संकल्प पत्र में किये गए बादे को पूरा करते हुए आज मल्टी मोडल ट्रांसपोर्ट मोडल के मध्धम से उत्तर प्रदेश में शहरी यातायाद को सरल एवं सुगम बनाने के लिए इलेक्रिक बसों के संचालन हेतु अभिनाव पहल की जा रही है तथा साथ ही साथ मेट्रो रेल एवं रैपिड रेल सेवाओं को भी बढ़ाया जा रहा है इलेक्रिक बसों के संचालन में उत्तर प्रदेश में यातायाद के नई युग की शुरुवात हो रही है प्रदेश में भारत सरकार के भारियुद्यम विभाग के फेम बंच स्कीम के अंतरगद उर्व से 40 इलेक्रिक बसें संचालित हो रही है तथा फेम टू यूजना में 700 इलेक्रिक बसों में से 75 बसों के प्रदेश के 7 शहरों लखनव, कानपूर, प्रयागराज, वारानसी, जहांसी, गोरखपूर वगाजियाबाद में संचालन का शुभारंब माननिया प्रदानमंत्री जी के कर कमलो द्वारा आज किया जा रहा है ये एलेक्रिक बसें प्रदेश वासियों को सुखद एवं आविस्मरिनिये यात्रा कराएंगी बहतरीन पिकप वाली सैमी लो फ्लोर बसें एक बार चार्जिंग पर 500 किलोमेटर तक चलती हैं जिनके लिए जाजिंग स्टेशन, स्मार्ट शेल्टर्स वा स्मार्ट क्लीनिंग की विवस्था की गई है सरल एवं पारदर्शी यात्रा के लिए स्मार्ट कार्ड तथा डिजिटल पेमेंट सिस्टम बनाया गया है स्मार्ट इलेक्ट्रिक बसों का संचालन कर उत्तर प्रदेश दूसरे राज्जों के लिए विशेश उदाहरन पेश कर रहा है स्मार्ट यूपी, ग्रीन यूपी की ओर बढ़ते कदम